Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel stock market analysis. Guys बात करने वाला हूं आज के सेशन में कुछ अलग। आज सैटरडे है और मैंने पिछले दो तीन वीक पहले कहीं ना कहीं आप सभी से एक प्रॉमिस किया था कि अब सैटरडे संडे को एक स्पेशल टॉपिक पे वीडियो बनाया जाया करेगी, एक स्टॉक से हटके। मंडे टू फ्राइडे तो मैं आपको स्टॉक्स पे कंटिन्यू वीडियो बनाता ही हूँ और सैटरडे संडे को ही बनाता हूँ, बट सैटरडे संडे में से एक वीडियो जरूर ऐसी होगी जो थोड़ी मार्केट से स्टडी रिलेटेड हो, यानी स्टॉक से हटके। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है ऑप्शन ट्रेडर के लिए। देखिए यार, आजकल की डेट में ना मतलब ऑप्शन ट्रेडर बहुत ज़्यादा हो गए हैं और निफ्टी बैंक निफ्टी में तो मैक्सिमम जो है ऑप्शन में काम होने लगा है। अब रीज़न ये है कि आपको कहीं ना कहीं देखिए जो न्यू इन्वेस्टर है उन्हें लगता है कि ये एक फास्ट मनी अर्न मनी करने का जरिया है, यहाँ पे आपको लिमिटेड रिस्क होती है, बहुत सारी सोचें होती हैं उसके पीछे, वो सोच के बारे में बात ना करके हम अपने टॉपिक पे आते हैं। तो Option Trading एक आज की डेट में सबसे ज़्यादा काम जिसमें होता है वो Option Trading है। तो मैं आज के दिन आपको Option Trading के बारे में ही बात करने वाला हूं, यानी कि Greek option Greek, Greek chain के बारे में बात करेंगे। देखिए गाइस, मैं आप सभी के साथ जो ये पॉइंट्स डिस्कस करूंगा उसके बाद आपको कहीं ना कहीं ये समझ में आएगा कि अगर आप ये चीज कोई भी स्ट्राइक प्राइस से बाय करते हैं तो आपका अगर स्पॉट में बढ़ जाता है तो आपका प्रॉफिट होगा। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन है इसके पीछे। देखिए जो बाय कर लेते हैं वो कहीं ना कहीं देखते हैं यार मैंने तो फॉर एग्जांपल आपने कोई भी चीज 2000 के लेवल्स पे खरीदी, उसका ऑप्शन खरीदा, इस, लेकिन स्टॉक का प्राइस क्या है 2000 पे है। आप देखते हो यार कि वो नीचे ऊपर ऊपर नीचे करके लास्ट में 2005 पे बंद हो रहा है, यानी आपके खरीदने से 5 पॉइंट ऊपर है, बट आपका ऑप्शन आपको लॉस दे रहा है लास्ट में। तो ये क्यों होता है? देखिए इसके बारे में ही वीडियो आप अपना जज कर पाएंगे, अपनी रिस्क चेक कर पाएंगे कि मैं यहाँ बाय कर रहा हूं, मुझे इतने पे इतना प्रॉफिट होगा, और अगर इनकेस ऐसा नहीं होता ये होता है तो मुझे कितना लॉस हो सकता है। ये सब चीज आप पहले ही प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो इसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मार्केट में Option Trading नहीं करते या फिर आगे भी आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है Option Trading में और मार्केट की नॉलेज से भी आपको मतलब नहीं है इन सब के बारे में, तो प्लीज ये वीडियो आप छोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें मैं कोई भी स्टॉक से रिलेटेड बात नहीं करूंगा। और अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, Option Trading करते हैं या फिर इन फ्यूचर आप करना चाहते हैं, तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखना। ये आपको एक बहुत ही ज्यादा सीख देने वाली वीडियो हो सकती है, लाइफ में आपको हमेशा काम आएगी जब भी आप ऑप्शन में काम करेंगे तो बहुत ज्यादा काम आने वाली है। तो चलिएगा इस वीडियो को बढ़ाते हैं आगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास है कोई भी स्टॉक जिससे रिलेटेड आप मुझसे बात करना चाहते हैं या फिर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पंडित ब्रदर्स पे आकर आप आके मुझसे बात कर सकते हैं। ऑप्शन के बारे में बात करने वाला हूं गाइस, जैसा कि मैंने आप सभी को समझाया ग्रीक के बारे में। देखिए ग्रीक सबसे ज्यादा मैटर क्या करता है ऑप्शन में, तीन चीजें होती हैं, चार चीज I mean. सबसे पहला होता है आपका स्ट्राइक प्राइस। देखिए स्ट्राइक प्राइस सबको पता है क्या होता है।
जो बिल्कुल ही बिगनर्स और फ्रेशर हैं, जिन्होंने ऑप्शन के बारे में बिल्कुल नहीं जानते, तो वो भी ये वीडियो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैं इतना डिटेल में वीडियो बनाऊंगा तो शायद वीडियो एक घंटे की हो जाए, क्योंकि जो जानते हैं ऑप्शन के बारे में वो उनको पता होगा कि कितना भी इसे डिस्कस कर लो एक कमी पड़ेगी, वीडियो छोटी ही रह जाएगी। इसलिए मैं आपको डायरेक्ट बेसिक ना समझा के मोटा मोटा समझाता हूं। जो काम करते हैं उन्हें ऑब्वियसली समझ में आ गया होगा स्ट्राइक प्राइस क्या होता है। सबसे ज्यादा मैटर करता है स्ट्राइक प्राइस। उसके बाद आप सभी को कहीं ना कहीं पता चलता है कि इसमें एक प्रीमियम भी होता है, वो प्रीमियम आप पे करते हो और वो फॉल होता रहता है। तभी आप लोग कंफ्यूज होते हो कि यार मैंने ये यहां खरीदा था, स्टॉक बढ़ गया, बट मुझे लॉस लग रहा है, क्यों? वो प्रीमियम घट जाता है। उसके बाद होता है टाइम एक्सपायरी, वॉलेटिलिटी, ये सारी चीजें मैटर करती हैं। ये सारे किस एक इंसान ने पूरा पॉइंट वाइज डिस्कस करा, पॉइंट वाइज इसको एक चैन बनाई जहां पे एक एक करके सबको समझाया गया है। आज चीज वो चीज मैं आपको समझाने वाला हूं। देखिए ग्रीक सबसे पहला इसमें होता है, एक चीज और गाइस, मैं ब्लैक बोर्ड नहीं है और मैं स्क्रीन पे भी शायद शो ना कर पाऊं आपको, तो प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट है, या तो आप अपने साथ अपना फोन लेके बैठिए जिसमें आप जो मैं बोलूं वो डायरेक्ट चेक करते हैं, जिससे देखते रहें तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा और प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली हो जाएगा, या फिर आप कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए अगर आपको रियली में समझना है तो। अदरवाइज आप सुन लेंगे और समझ में नहीं आएगा तो कोई फायदा नहीं है इस वीडियो का, बिल्कुल टाइम वेस्ट हो जाएगा। सबसे पहली चीज होती है ऑप्शन में delta, delta guys, second number पे Gamma, थर्ड नंबर पे Theta, फोर्थ Vega. एक रो होती है वो आप छोड़ दीजिए, वो मैटर नहीं करती है। ये चार चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं Option Trading में। और Option Trading में इंपॉर्टेंट क्या होती है, यही चीज होती है Option Trading में। क्या क्या होती है? Delta, Gamma, Theta, Vega, ठीक है। ये चार चीज आप नोट कर लीजिए अगर आप पेन है तो, और पेन नहीं है तो आप अपने ऑप्शन चेन में जाके चारों चीज ग्रीक में जाके पढ़ सकते हैं। क्या क्या, एक बार और रिवाइज करते हैं, delta, gamma, theta, vega. Hope so आप सभी को क्लियर हुआ। अब इन चीजों, इन चारों चीजों का, चारों चीजों का ऑप्शन में क्या काम है उसके बारे में समझते हैं। गाइस वीडियो अभी तक में बड़ी होती जा रही है, मैं थोड़ा और डिटेल में शॉर्ट में आता हूं। चारों चीजों का अलग-अलग अपना अपना एक काम होता है। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले एक एक करके चारों चीजों की थोड़ी थोड़ी डेफिनेशन ले लेते हैं शॉर्ट में, उसके बाद एक एक एग्जाम्पल के साथ समझेंगे, ठीक है। Delta जो होता है गाइस, Delta वो आपके जो, जैसे फॉर एग्जांपल निफ्टी अभी ट्रेड कर रही है 18,100 पे, तो निफ्टी मूव करेगी, यानी 18,100 से 18,000 आपने कॉल बाय करी, यानी बढ़ना चाहिए निफ्टी को, 18,150 हो गई, तो Delta आपको डिनोट करता है जितना Delta बढ़ेगा, यानी वन, 1150 हो गई, 18,000 को हटाते हैं अभी, 100 पे ट्रेड कर रही है निफ्टी, 150 पे हो गई, 50 पॉइंट ऊपर आ गई, तो आपको कितना प्रॉफिट होगा ये शो करेगा Delta.
और आप ये कैसे पता लग सकते लगा सकते हैं कि मेरी कॉल की वैल्यू क्या हो जाएगी, वो Delta आपको डिनोट करेगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नहीं है, लाइव है गाइस, मैंने अभी पहले डिटेल में और समझते हैं। Delta क्या होता है, सीधा सीधा जो जिससे रिलेट करता है वो होता है स्टॉक के प्राइस से। फॉर एग्जाम्पल आपका निफ्टी मूव हो रहा है 18,100 से 150 हो गया तो Delta आपका बढ़ेगा, 120 हो गया, एक सौ, या फिर 18,050 हो गया तो Delta गिरेगा, ठीक है। Delta डायरेक्ट का कनेक्शन है Delta का प्राइस से, स्टॉक के। सेकंड क्या बताया मैंने आप सभी को, Gamma. Gamma का डायरेक्ट कनेक्शन होता है Delta से, जैसे Delta का था स्टॉक प्राइस से, वैसे ही Gamma का Delta से है। ये किस वे में काम करता है, देखिए जैसे Delta अपमूव देगा तो Gamma आपको डिनोट करेगा कि Delta में कितना चेंज आएगा। जैसे कि अभी क्या हो रहा था, स्टॉक प्राइस ऊपर जा रहा था तो Delta ऊपर आ रहा था, बट Delta में कितना चेंज होना है वो Gamma डिनोट करता है, वो Gamma से रिलेट होता है। थर्ड क्या होता है, Theta. देखिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है Theta. मैक्सिमम जो प्रॉब्लम है ऑप्शन में वो Theta की वजह से आती है, और जो मैक्सिमम हेज करते हैं उनको वो Theta का फायदा लेते हैं। Theta एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है पूरे ऑप्शन में। Theta क्या होता है, time frame, time to expiry. For example आप लोग कुछ भी बाय करते हैं, जैसे 18,100 पे अभी निफ्टी स्पॉट में ट्रेड कर रही है, अगर आप 18,100 की कॉल आज की डेट की लाइव बात कर रहा हूं, सैटरडे की, सबसे पहले क्लियर कर दूं मैं आपको, ऐसा नहीं है मैं अपने मन से कोई भी लेवल दे रहा हूं, नहीं, जो एग्जैक्ट है वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूं। 18,100 की 18 नवंबर की एक्सपायरी की कॉल ट्रेड कर रही है 126 पे, और स्पॉट में निफ्टी अगर आप देखने जाओगे तो स्पॉट में निफ्टी आपको देखने को मिलेगी 18,103 पे। थर्सडे के सेशन में अगर निफ्टी इसी लेवल पे क्लोज हो जाए यानी 18,100 पे, तो ये जो 126 है ना, ये जीरो है, इसकी वैल्यू जीरो है, तीन रुपए है इनफैक्ट, जो कि 103 पे 18,103, तो तीन रुपए है, बट ये एक सौ छब्बीस रुपए की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तीन। क्यों? क्योंकि Theta, ये आप प्रीमियम पे करते हो, Theta को, Theta पे कर रहे हो आप प्रीमियम, तो ये Theta होता है ये डेली बेस पे कम होता है। तो देखिए बहुत सारे लोगों को जो ये देखते हैं ना कि यार मैंने वही वाला पुराना एग्जांपल ले लेते हैं कि 2000 पे मैंने चीज खरीद, बंद हुई 2005 पे, बट मेरा ऑप्शन में लॉस हो रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपका Theta माइनस हो गया। तो ये आप Theta में जाके चेक कर सकते हो कि मेरा डेली बेस पे कितना Theta कम होगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आगे बढ़ाएंगे बाद में, पूरा एक ही साथ एक ही पूरा समझ लेंगे, सारे एग्जाम्पल एक में ही कवर कर देंगे, Delta Gamma Theta Vega में सारों।
एक ही के साथ करेंगे तो ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। होप आप सभी को डेफिनेशन समझ में आ रही होगी। Delta का डायरेक्ट कनेक्शन होता है स्टॉक के प्राइस से, Gamma का डायरेक्ट कनेक्शन होता है Delta से कि Delta में कितना चेंज आना चाहिए, Gamma वो आप Gamma को देख के चेक कर सकते हैं। Theta आपका प्रीमियम कितना कम होगा, यानी आप अपनी रिस्क देख सकते हैं। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो, अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो आप ये देख सकते हैं कि मुझे लास्ट में जाते जाते अगर मेरा यही हो गया तो मुझे कितना प्रॉफिट होगा, क्योंकि Theta तो गिरना ही गिरना है, Theta तो माइनस उतना होगा ही होगा, तो वो आप चेक कर सकते हैं। अभी लास्ट जो चीज है वो है Vega. Vega होती है गाइस इम्प्लीड वॉलेटिलिटी, यानी वॉलेटिलिटी को जो कहीं ना कहीं देखती है। देखिए अभी Vega की बात करूं तो अगर आपको वॉलेटिलिटी जो है, देखिए वॉलेटिलिटी आप इंडिया विक्स के थ्रू भी चेक कर सकते हैं। अगर वॉलेटिलिटी हाई है तो आप प्रीमियम ज्यादा पे करोगे। वॉलेटिलिटी हाई कब होती है? जब कोई न्यूज हो रही हो, मार्केट में बड़ी मूव हो सकती है। किस रेस, किस रीजन से हो सकती है मार्केट में बड़ी मूव? या तो बहुत ज्यादा शॉर्ट्स हो गए हो, बहुत ज्यादा लॉन्ग हो गए हो तो मार्केट ऊपर नीचे ज्यादा कर सकती है, या कोई न्यूज आने वाली हो, या आरबीआई की कॉन्फ्रेंस कॉल हो रही हो, तो आप देखते हैं इन सब टाइम पे क्या है कि दूर दूर की कॉल लोग खरीदने जाते हैं, लेकिन उनमें भी बहुत प्रीमियम पे करना पड़ता है क्योंकि वॉलेटिलिटी हाई है तो Vega हाई है। इसमें आप एक चीज वो अभी आगे, अब एक एक एग्जाम्पल के साथ, एक एक नहीं एक एग्जाम्पल लेंगे, चारों के साथ डिनोट, चारों से कनेक्ट कर देंगे। होप आप सभी को बहुत अच्छे से समझ आएगा। मैंने खोल रखी है निफ्टी की 18,100 की कॉल जो हो गई इन द मनी, ठीक है guys, in the money call हो गई। इन द मनी क्यों हो गई है? क्योंकि 18,100 पे निफ्टी है और 18,100 की कॉल मैंने ले रखी है, ठीक है, इन द मनी कॉल हो गई, right. In the money call में आ गया हूं मैं। अभी इसका Delta चेक करूं, जो मैंने आपको Delta समझाया डायरेक्ट किससे कनेक्ट होता है, ये स्टॉक के प्राइस से। प्लीज गाइस मैं बार बार रिपीट करूंगा तो वीडियो बड़ी हो जाएगी, आप याद रखना या लिख लेना, मैंने आपको पहले ही समझा दिया था। Delta अभी जो चल रहा है निफ्टी की 18,100 की कॉल का 18 नवंबर की एक्सपायरी का, यानी इस वीक की जो आएगा, Delta है 0.5120, 0.5120, शॉर्ट में बोले 0.51, 20 हटा देते हैं हम, ठीक है, 0.51। Delta की एक खुद की रेंज होती है, वो रेंज होती है 0 से लेके 1 तक, एक से ऊपर नहीं हो सकता, 0 से नीचे नहीं हो सकता। एक रुपए हो जाता है तो फ्यूचर हो गया, बिल्कुल फ्यूचर खड़ा हो गया। जैसे फ्यूचर क्या होता है, अगर आप फ्यूचर बाय करेंगे तो निफ्टी स्पॉट में एक रुपए बढ़ेगा तो फ्यूचर भी एक रुपए बढ़ेगा। वैसे Delta अगर एक पे चल रहा है, अभी जैसे 0.51 पे है ना, अगर ऐसे ये एक पे है तो ये फ्यूचर हो गया आपका एक तरीके से। अगर निफ्टी स्पॉट में एक रुपए बढ़ेगी तो आपका कॉल ऑप्शन भी एक रुपए बढ़ेगा। यही तो मैं आपको बता रहा था कि आप पहले ही जज कर लेंगे, मेरी कॉल अगर यहां से यहां आ गई तो मुझे मेरी कॉल की क्या वैल्यू हो जाएगी, एग्जैक्ट नहीं होगी बट वही उसी के आसपास आएगी, ठीक है। अभी Delta चल रहा है 0.51, अब हम इसको समझते हैं। देखिए अभी निफ्टी की स्पॉट मैंने बताया 18,103, कॉल ऑप्शन है 126 पे। अगर आप ये कॉल ऑप्शन बाय करते हैं एक सौ छब्बीस रुपए पे, ठीक है, एक सौ छब्बीस, छब्बीस रुपए पे बाय करी, Delta आपने देख लिया 0.51 है, स्पॉट में 18,103 है। अभी स्पॉट में 18,103 की जगह निफ्टी हो जाए 18,123, यानी 20 पॉइंट बढ़ गई। तो अभी आपकी कॉल की वैल्यू क्या होनी चाहिए? सिंपल, बिल्कुल सिंपल, 20 पॉइंट्स बढ़ी है आपकी निफ्टी, 20 इंटू Delta कितना है 0.51, तो 20 इंटू 0.51 यानी अप्रोक्स 10 पॉइंट, यानी 10 पॉइंट आपको प्रॉफिट हो गया। देखा, समझ में आया ना कि आपकी कॉल की वैल्यू कहाँ आएगी। देखिए अदरवाइज आप हमेशा अंदाजा लगा सकते थे यार इतना बढ़ रहा है कितना बढ़ेगा। अभी आप Delta देख के चेक कर सकते हैं कितना बढ़ेगा, 0.51 यानी 20 इंटू 0.51 आपका अप्रोक्स अप्रोक्स 10 रुपए है, कि आधा पैसा और 20 इंटू 10 तो आधा, आ, 10 पॉइंट आप, आ, 10 पॉइंट मिल गए, ठीक है। यानी 123 पे हो गई तो आपको, 123 पे अगर स्पॉट में आ गई तो आपकी कॉल की वैल्यू हो जाएगी 126 से 136, तो ये 10 पॉइंट आपके प्लस हो गए। Delta clear. अभी Gamma, Gamma देखोगे तो Gamma ट्रेड कर रहा है 0.0010। अभी मैं इसके लिए आपको एक दूसरी कॉल की वैल्यू बतानी पड़ेगी मुझे। दूसरी कॉल जो मैंने ऐड कर रखी है वो 18,300 की, कहाँ की 18,300 की आउट ऑफ मनी कॉल हो गई, यानी कि दूर की हो गई। अभी आपको एक इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिलेगी। देखिए जो कहीं ना कहीं ये सोचते हैं ना कि मैं दूर की बाय करता हूं पैसे कम लगेंगे, रिस्क कम, क्योंकि 18,100 की कॉल थी 126 पे, अभी 18,300 की कॉल है 40 पे। तो लोगों की मेंटेलिटी क्या होती है कि 50 इंटू चालीस दो हजार, दो हजार रुपए की रिस्क है, ऊपर आ गई तो फायदा बड़ा हो जाएगा। गलत सोच है। अभी देखिए Delta क्या है, 18,300 की कॉल का Delta चल रहा है zero point two four, zero point two four, उसका Delta था 0.51, ठीक है। अभी इसमें क्या होगा, अगर आपकी निफ्टी 18,103 से 50 पॉइंट 40 पॉइंट बढ़ती है, 143 पे आती है, 40 पॉइंट बढ़ी, तब आपको पता है कितना मिलेगा, तब आपको मिलेंगे 10 रुपए, 10 पॉइंट तब ये आपकी कॉल बढ़ेगी, यानी 40 रुपए की कॉल 50 रुपए तब होगी जब निफ्टी 40 पॉइंट बढ़ जाएगी, क्योंकि इसका Delta है 0.24, तो यानी 0.24 इंटू फोर्टी आपकी स्पॉट में 40 रुपए बढ़ गई ना निफ्टी, तो 0.40 करोगे ना, वो 0.24 इंटू फोर्टी करोगे तो आपका आंसर निकलेगा 10, तब आपकी कॉल 10 रुपए बढ़ेगी। लेकिन अगर यही जब 100 रुपए बढ़ जाए तो आपको कितने मिलेंगे, 100 रुपए बढ़ गए तो आपको मिलेंगे हंड्रेड इंटू टू फोर यानी 24 पॉइंट, ठीक है, 24 पॉइंट बढ़ गए। बट अभी आपके पास कॉल, अभी आपकी स्पॉट में कहाँ गई 18,200, तो ये जो Delta है वो कितना बढ़ेगा, अब ये डिनोट करता है Gamma, Gamma 0.10, तो ये ऐड हो जाएगा, यानी फिर आपका Delta हो जाएगा 0.34, अराउंड अराउंड 34, क्योंकि आप आपकी कॉल के पास की हो गई ना स्पॉट में निफ्टी, तो ये अब 0.34 हो जाएगा। तो अब आपका रेशियो क्या बन गया, अगर निफ्टी 3 पॉइंट बढ़ती है तो आपको 1 पॉइंट देगी, अभी निफ्टी 4 पॉइंट बढ़ रही है तब आपको 1 पॉइंट दे रही है, ठीक है।
तो Gamma से आप ये पता लगा सकते हैं कि अगर आपकी निफ्टी बढ़ेगी तो आपका Delta में क्या चेंज आएगा, और Delta में जितना चेंज आएगा उतना आपको अपना ये समझ में आएगा कि मुझे प्रॉफिट होने के चांसेस कितने हैं। अभी बात करते हैं थर्ड चीज जो है इसकी Theta. अभी मैं दोबारा 18,100 की कॉल पे आ गया हूं जो कि 126 पे प्लेस्ड है और स्पॉट में 18,103 पे निफ्टी। और Theta देखा जाए तो Theta माइनस ट्वेल्व है। Theta हमेशा माइनस में होता है क्योंकि Theta को हमेशा डाउन ही होना है, प्लस नहीं होता। <coughs> Theta माइनस ट्वेल्व है। अभी आप जो चीज जो होती है कॉल ऑप्शन में वो देखते हैं। Theta माइनस ट्वेल्व है, यानी कि Theta को जाते जाते आज के दिन में बारह रुपए तो गिरना है भाई, ठीक है। बारह रुपए Theta, बारह पॉइंट्स यानी 126 वाला Theta एक सौ, आ, एक दस, अठारह और चौदह, एक सौ सोलह रुपए, एक सौ चौदह आई मीन एक सौ चौदह रुपए का मंडे को अगर निफ्टी 18,103 पे ही हो गई ना बंद, तब भी Theta ये निफ्टी की जो कॉल है 18,100 की 114 पे हो जाएगी अगर स्पॉट बिल्कुल फ्लैट बंद हो जाए तब भी। क्यों? क्योंकि Theta माइनस ट्वेल्व है, तो माइनस ट्वेल्व तो पॉइंट आपको मिलने ही मिलने जो Option Trading में बेचते हैं, ठीक है। अभी Theta ये एक बहुत ज्यादा मैटर करता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था। अब फॉर एग्जाम्पल अगर आप ऑप्शन बाय करते हैं तो आपको प्रॉफिट के लिए निफ्टी को कितना बढ़ना होगा। देखिए Delta कितना है 0.51 और निफ्टी आपकी ट्रेड कर रही है 103 पे, तो माइनस बारह तो Delta Theta होना ही होना है, ठीक है। तो अभी मिनिमम आपका जो निफ्टी है वो बारह इंटू टू ट्वेंटी फोर यानी चौबीस पॉइंट जब बढ़ेगा ना निफ्टी, तो आपकी ये जो कॉल की प्राइस है वो वैसे तो हो जाएगी बारह रुपए प्लस यानी एक सौ अड़तीस, बट Theta माइनस होगा जाते जाते, तो 138 के ऊपर जब जाएगी ना निफ्टी तो आपको फायदा शुरू होगा। इसीलिए मैक्सिमम क्या होता है कि आप तो देखते हो मेरे लेवल से तो ऊपर है बट मुझे माइनस हो रहा है, क्यों? क्योंकि वो टाइम जा रहा है, आपका टाइम जाता है वहां Theta कम होता है। तो Theta को देख के आप ये डिसाइड कर सकते हो कि मुझे प्रॉफिट कितने पॉइंट्स के बाद होना स्टार्ट होगा, ठीक है। Vega <coughs> मैंने आपको बता दिया वॉलेटिलिटी। वॉलेटिलिटी जो है आप एक चीज और इसमें, जैसे कोई इवेंट आने वाला है तो वॉलेटिलिटी हाई हो जाएगी, वहां पे आपको प्रीमियम ज्यादा पे करना पड़ेगा। उस केस में आप क्या कर सकते हो, कॉल या कॉल में प्रीमियम ज्यादा है तो बेच दो से, क्योंकि वो लेवल पे आता है। और इसकी जो रेंज होती है वॉलेटिलिटी की नौ आठ नौ और ऊपर में चालीस बीस चालीस तक भी चली जा, बीस चालीस और मैक्सिमम अस्सी तक भी हमने मार्च के सेशन में जाती हुई देखी थी जब क्रैश हुई थी मार्केट, तो अस्सी तक। तो कॉल की प्रीमियम आप देख रहे थे चार चार सौ रुपए पे, चार जो मैक्सिमम आप कॉल की प्रीमियम पे करते हो कितनी, सौ पचास सौ, लेकिन वहां आपको तीन सौ चार सौ तक की प्रीमियम पे करनी पड़ रही थी। तो वो वॉलेटिलिटी के ऊपर है, अगर वॉलेटिलिटी हाई है, प्रीमियम हाई दे रहे हो आप, तो उसे बेच दो तो आपको प्रीमियम मिल जाएगा, जो कि वॉलेटिलिटी नॉर्मल होगी, प्रीमियम नॉर्मल आएगा, आपको प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा है।
अभी मैं एक क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूं जिससे मुझे ये समझ में आएगा कि आप लोगों को कितना समझ में आया। क्वेश्चन है, बैंक निफ्टी की 18 नवंबर की एक्सपायरी की 38,800 की कॉल स्पॉट में इस टाइम बैंक निफ्टी 38,733 पे है, 38,800 की कॉल 320 पे ट्रेड कर रही है,
ठीक है। इसका Delta 0.47 का है और Theta है माइनस थर्टी फाइव। Theta यानी टाइम फ्रेम जो गिरता है, Theta माइनस थर्टी फाइव है। तो।
आप लोग मुझे आंसर ये दीजिए कमेंट में, Delta इसका four point zero point four seven है, zero point four seven theta minus thirty five. अब मुझे आप लोग ये बताइए कि आपको प्रॉफिट करना है इस कॉल में तो आपका निफ-, बैंक निफ्टी मिनिमम कितने पॉइंट्स अप होना चाहिए लास्ट साढ़े तीन बजे के बाद, मतलब कि पूरे दिन आपने ट्रेड ले रखा है और आपने कैरी फॉरवर्ड करा है तो निफ्टी को कितने पॉइंट्स ऊपर जाना चाहिए तो आप फायदे में आएंगे। Theta माइनस थर्टी फाइव है और Delta zero point four seven है। वीडियो गाइस थोड़ी बड़ी हो गई है बट होप आप सभी को समझ में आ गया होगा, और समझ में आया होगा तो मुझे इस आंसर से जरूर पता चल जाएगा। और इसका आंसर मैं आपको अगली किसी भी वीडियो में दूंगा जो मेरी स्टॉक की होगी, और आज ही वो आएगी एक दो घंटे बाद या तीन घंटे बाद, जब भी आएगी आएगी। Thank you so much for watching this video, have a good day.